हेलो बच्चों, मैं अमीना और अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चन एंड आंसर्स किस चैप्टर का? Unit four A King John and the Abbot of Canterbury का। पिछले दो वीडियो में हमने इस पार्ट को अच्छी तरह से पढ़ा और समझा और अब बारी है हमारे पेज नंबर 45 की। Yes, just turn to page number 45। उसमें क्या है, हमें टेक्स्ट को और अच्छी तरह से जानेंगे, कैसे सवालों के जवाब दे करके। तो इस पेज में है who said to whom, किसने किससे कहा। तो बच्चों यहाँ पर आपके सामने कुछ सेंटेंसेस दिए जाएंगे, उन सेंटेंसेस को पढ़ करके आपको बताना है कि वो सेंटेंस किसने किससे कहा था। ओके, तो हमारा पहला सेंटेंस है how can you help me, तुम मेरी कैसे मदद कर सकते हो। किसने कहा था? The abbot said to the shepherd. Abbot ने कहा था शेपर्ड से, शेपर्ड यानी वो चरवाहा। हमारा दूसरा सेंटेंस है you shall live until the day that you die and not one day longer. जब तक कि तुम्हारा मृत्यु का दिन नहीं आता तब तक तुम जीवित रहोगे और उससे एक दिन भी ज़्यादा तुम जीवित नहीं रहोगे। ये किसने कहा था? The shepherd said to the King John. Shepherd ने कहा था King John से। तीसरा सेंटेंस है there is no question of misunderstanding you. तुम्हें गलत समझने का कोई सवाल ही नहीं उठता। ये किसने कहा था? King John said to the abbot. King John ने कहा था अबॉट से। और हमारा चौथा सेंटेंस है I will give you four pieces of silver every week as long as you live. जब तक तुम जीवित रहोगे तब तक हर सप्ताह मैं तुम्हें चांदी के चार सिक्के दूंगा। ये किसने कहा था? King John ने कहा था टू the shepherd. Shepherd से कहा था क्योंकि वो शेपर्ड के दिए गए आंसर से बहुत खुश हुआ था। ओके, अब आपको आना है पेज नंबर 46 में, जहां है हमारा answer the following questions. यहाँ पर कुछ सवाल हैं और उन सवालों के जवाब हमें देने हैं। ओके, तो पहला सवाल है what had King John heard about the Abbot of Canterbury. King John ने अबॉट ऑफ कंटेबरी के बारे में क्या सुन रखा था? आंसर है King John heard that the Abbot of Canterbury had kept his house better and more popular among people than the king.
King John ने ये सुन रखा था कि अबॉट ऑफ कंटेबरी का घर राजा के महल से भी ज़्यादा सुंदर और ज़्यादा बड़ा है। यहाँ तक कि उसके पास हर तरह के ऐशो आराम की चीज़ें उसके महल में हैं और उसके साथ ही साथ बहुत सारे लोगों के बीच में अबॉट पॉपुलर है, राजा से भी ज़्यादा। ये सब बातें राजा ने अबॉट के बारे में सुनी थी। दूसरा सवाल, What were the three questions that the King John asked the abbot to answer? वे कौन से तीन सवाल थे जो, जो King John ने अबॉट से पूछे थे? The three questions were as following asked by the king to the abbot. तो राजा ने तीन सवाल जो पूछे थे वे हैं, पहला, how long I shall live, मैं कितने दिन तक जीवित रहूँगा। यहाँ पर आई राजा के लिए है, ओके। राजा ये चार सवाल अबॉट से पूछा था। How soon I shall ride round the whole world, मैं कितनी जल्दी पूरी दुनिया का चक्कर लगा के आ सकता हूँ। तीसरा सवाल था what I think, मैं क्या सोचता हूँ। तो बच्चों यहाँ पर जो तीन सवाल राजा ने पूछा था अबॉट से, ये बहुत ही कठिन सवाल था और राजा को पता था कि अबॉट इसका आंसर नहीं दे पाएगा, फिर भी उसने ये पूछा था अबॉट से, क्यों ऐसा? आगे कारण जानेंगे सवाल के साथ, ठीक है। Why did the king ask such foolish questions? तो ये इन तीन सवालों को फुलिश क्वेश्चंस कहा जा रहा है बच्चों, बेवकूफ़ी वाला सवाल है ना। क्यों ऐसा? The king got jealous of Abbot's luxurious life and wanted to take his properties by killing him. That's why he asked such foolish questions. तो इस तरह के बेवकूफ़ी वाला सवाल राजा ने अबॉट से पूछा क्योंकि वो अबॉट के लग्जीरियस लाइफ, उसने देखा कि अबॉट का महल, अबॉट का धन दौलत राजा से कई गुना ज़्यादा है और यहाँ तक कि लोगों के, लोगों के बीच में भी अबॉट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, किंग से भी ज़्यादा। ये सब देख करके राजा अबॉट से ईर्ष्या करने लगा और वो उसे मार करके उसका पूरा प्रॉपर्टी, धन दौलत अपने नाम पर वो हड़प लेना चाहता था। इसीलिए वो इस तरह के फुलिश क्वेश्चन पूछा ताकि अबॉट इन सवालों के जवाब नहीं दे पाए और वो अबॉट को मार डाले।
चौथा सवाल, was the abbot able to answer the questions? Which place did he visit? क्या अबॉट King John के सवालों का जवाब दे पाया था? और उन सवालों के जवाब ढूँढने के लिए कौन-कौन से जगह गया था अबॉट? आंसर is no, नहीं। The abbot unable to answer the questions. उन सवालों के जवाब अबॉट नहीं दे पाया था। To get the answers he visited to the Oxford and Cambridge universities. उन सवालों के जवाब लेने के लिए अबॉट ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी भी गया। वहाँ के प्रोफेसर से उसने बात की, लेकिन भी उन सवालों के जवाब उसे नहीं मिल पाया। तो आखिर उन सवालों के जवाब दिए किसने? ये हमारा अगला सवाल है। Who answered the king's question? राजा के सवालों के जवाब किसने दिए? What were the three answers? और वे तीन आंसर्स क्या थे? The shepherd answered the three questions which were, तो यहाँ सवाल है, how long did the king live? राजा कितने दिन जीवित रहेगा? तो इसका जवाब शेपर्ड ने दिया, you shall live until the day that you die. तब तक तुम जीवित रहोगे जब तक तुम मर नहीं जाते, यानी तुम्हारे मरने के दिन तक तुम जीवित रहोगे। And shall die when you take your last breath, और तुम मर जाओगे जब तुम अपनी अंतिम सांस लोगे। दूसरा सवाल था, how soon shall I ride the whole world? मैं पूरी दुनिया का चक्कर लगा करके कितनी जल्दी आ सकता हूँ? तो इसका जवाब शेपर्ड ने दिया था, must ride with the sun until it rises the next morning. तो जिस तरह से सूरज हर दिन उगता है और वो फिर से अस्त होता है, तो सूरज के साथ साथ आप अगर राइड करते जाएँगे तो आप इस पूरी दुनिया का एक चक्कर 24 घंटे में आराम से लगा पाएँगे। ये जवाब दिया। एंड तीसरा सवाल, what I think, कि मैं क्या सोचता हूँ। यहाँ पर मैं कौन है? राजा। तो फिर उसके बाद शेपर्ड ने आंसर दिया, you think I am the abbot, तुम सोचते हो कि मैं अबॉट हूँ, बट नो, लेकिन नहीं, मैं अबॉट नहीं हूँ। I am only his poor shepherd, मैं सिर्फ उसका एक बेचारा गरीब चरवाहा हूँ। तो ये तीन बहुत ही खूबसूरती से जवाब दिए शेपर्ड ने और उसके आंसर सुन करके राजा बहुत खुश होता है, इसीलिए उसे वो इनाम देता है और इनाम के साथ साथ वो अबॉट का भी लाइफ को इनाम में वो उसे माफ़ कर देता है। Got it? Thank you so much.